के साथ जो कि Lucknow से सामने आ रही है। 25 मार्च को योगी सरकार 2.0 का एक साल पूरा होने जा रहा है और इसको लेकर जिले भर में अलग अलग तरीके के कार्यक्रमों का आयोजन होगा, जिसके जरिए सरकार की उपलब्धियों को, योजनाओं को जन जन तक पहुंचाने की कोशिश रहेगी और इसको लेकर अभी से तैयारियों में बीजेपी जुट गई है। एक साल की उपलब्धियां जनता को बताई जाएंगी सरकार की। प्रमुख सचिव संजय प्रसाद ने सभी जिलों के डीएम को निर्देश जारी कर दिए हैं। विधायक और सांसद भी कार्यक्रम में मौजूद रहेंगे। तो सभी जिलों में कार्यक्रमों का आयोजन होगा और एक साल की उपलब्धियां जनता को बताई जाएंगी, जनता तक पहुंचाई जाएंगी। प्रमुख सचिव संजय प्रसाद ने सभी जिलों के डीएम को इस बाबत निर्देश भी जारी कर दिए हैं। तो 25 मार्च को योगी सरकार 2.0 का एक साल पूरा होने जा रहा है और सरकार जो कि विकास को आगे ले जाने का दावा करती है वो जन जन तक पहुंचे, ये कोशिश रहेगी और जनता को भी इसकी जानकारी मिल सके, इसको देखते हुए ये अहम कार्यक्रम होने जा रहा है। और इसी खबर पर और ज्यादा बातचीत के लिए सीधे रुख करेंगे Lucknow का, जहां से हमारे साथ हमारे सहयोगी शुभम इस वक्त जुड़ गए हैं। शुभम, 25 मार्च का दिन बेहद खास रहने वाला है। योगी सरकार का एक साल का कार्यकाल पूरा होगा 2.0 का, किस तरीके के कार्यक्रम रहेंगे, क्या रणनीति है फिलहाल पार्टी की?
uttar pradesh की योगी सरकार को दूसरे कार्यकाल के एक साल पूरा होने वाला है 25 मार्च को, और इसको लेकर के uttar pradesh की सरकार और संगठन में हालांकि इसको लेकर के अलग से तैयारियां चल रही हैं, लेकिन uttar pradesh की योगी सरकार ने इसको लेकर के अपनी भव्य तैयारियां तेज कर दी हैं। 25 मार्च को uttar pradesh के सभी जनपदों में uttar pradesh की योगी सरकार के द्वारा जो कार्य किए गए हैं, जो जनता के लिए योजनाएं लाई गई हैं, इससे संबंधित जो भी प्रयास जनता के हित में किए गए हैं वो सभी प्रयास जनता के सामने रखे जाएंगे कि कैसे uttar pradesh के लोगों का भविष्य uttar pradesh की योगी सरकार बदलने का प्रयास कर रही है। uttar pradesh में विकास की गंगा बहाने के लिए जो प्रयास किए जा रहे हैं, चाहे वो ग्लोबल इन्वेस्टर समिट के जरिए हो, चाहे uttar pradesh में बेहतर कानून व्यवस्था हो, uttar pradesh की योगी सरकार के द्वारा जो जो बेहतर कदम, जो जो बेहतर योजनाएं uttar pradesh की 25 करोड़ से अधिक की जनसंख्या के लिए लाई गई हैं, वो तमाम प्रयास जनता के समक्ष रखे जाएंगे। और एक हिसाब से बीते एक साल का जो रिपोर्ट कार्ड है uttar pradesh की योगी सरकार के दूसरे कार्यकाल का, वो जनता के सामने रखा जाएगा। इसको लेकर के प्रमुख सचिव संजय प्रसाद ने uttar pradesh के सभी जिलाधिकारी, मंडलायुक्त, पुलिस कमिश्नर और उसके साथ साथ एसएसपी हैं जो, उन सभी को इसको लेकर के निर्देश दिए हैं और राज्य स्तर पर ये सभी कार्यक्रम किए जाएंगे, जिसमें भारतीय जनता पार्टी के तमाम सांसद, जनप्रतिनिधि, वो सब भी इसमें शिरकत करेंगे, जिससे कि साफ तौर पर।
बिल्कुल, तो योगी सरकार के दूसरे कार्यकाल का रिपोर्ट कार्ड जनता के बीच रखा जाएगा और जनता को उपलब्धियां भी बताई जाएंगी। बहुत बहुत शुक्रिया आपका शुभम, हमारे से जुड़ने के लिए, जानकारी देने के लिए।